सुप्रीम कोर्ट में Chandigarh Mayor चुनाव में हुई धांधली मामले में सुनवाई से ठीक पहले बीजेपी के पार्षद ने Mayor पद से इस्तीफा दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को Chandigarh mayorelection के रिटर्निंग ऑफिसर अनिल मसीह पर लगे आरोपों में सुनवाई होगी। ऐसे में आपको बता दें कि चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में सुप्रीम कोर्ट आप कांग्रेस गठबंधन से Mayor पद के उम्मीदवार रहे कुलदीप कुमार की याचिका पर सुनवाई करेगा। कुलदीप कुमार ने पीठासीन अधिकारी अनिल मसीह पर मतगणना के दौरान धोखाधड़ी और जालसाजी के आरोप लगाए थे। ऐसे में आपको बता दें कि Chandigarh Mayor चुनाव में निर्वाचन अधिकारी की तरफ से धांधली के आरोप पर सुप्रीम कोर्ट ने 5 फरवरी को सख्ती दिखाई थी और चुनाव का वीडियो देखने के बाद सीजेआई ने कहा कि अधिकारी मतपत्र कैसे खराब कर सकता है, उस पर मुकदमा चलना चाहिए। वहीं बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जरूरत लगी तो चुनाव करवाए जाएंगे, अभी मतपत्र और मतदान का वीडियो हाईकोर्ट को सौंप दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने निर्वाचन अधिकारी को व्यक्तिगत रूप से पेश होकर अपने आचरण पर सफाई देने को भी कहा था और 19 फरवरी की तारीख तय की गई। ऐसे में आपको बता दें कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने आप पार्षद की ओर से पैरवी कर रहे वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से उपलब्ध कराए गए सीसीटीवी फुटेज को देखने के बाद कहा था कि ये लोकतंत्र का मजाक है। क्या ये एक रिटर्निंग ऑफिसर का व्यवहार है जो कैमरे की ओर देखकर बैलेट को विकृत कर रहे हैं? इससे ये स्पष्ट होता है कि ये शख्स बैलेट को विकृत कर रहा है और इस शख्स को दंडित किया जाना चाहिए। खैर, ऐसे में गौरतलब है कि 30 जनवरी साल 2024 को आम आदमी पार्टी ने अनिल मसीह का वीडियो शेयर करते हुए सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था और इसमें पार्टी की ओर से मतपत्रों में धांधली का आरोप लगाया गया था। तो अभी के लिए इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज़ पर। नमस्कार।